जब हम हम लोग सरकार में आते हैं तो ये bjp का स्लोगन है कि ये हो गया, वो हो गया, अपहरण उद्योग हो गया, तो ये हो गया कि एक किलोमीटर पैदल तक चल कर गए हैं वो वो दिखाया गया है। सरकार उसकी जांच तरीके से कर रही है। माननीय मुख्यमंत्री इस पर अपना वक्तव्य देंगे और उस पर पुलिस लगी हुई है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। Bihar में जब से एनडीए गठबंधन टूटा है और महागठबंधन की सरकार बनी है, सुशासन बाबू की छवि को लेकर लगातार आलोचना हो रही है। सुशासन बाबू यानी Nitish कुमार की जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको लेकर लगातार आलोचना किया जा रहा है। लगातार इस बात को बोला जा रहा है कि Nitish कुमार की अब जो सरकार है अब वो अपहरण उद्योग चला रही है, यहाँ अपराधियों का बोलबाला हो गया है, अपराधियों की सरकार चल रही है। मुख्यमंत्री Nitish कुमार कुछ नहीं कर पा रहे हैं। खास करके मौजूदा समय में हालिया घटनाओं को देखें तो डॉक्टर का जो एनएमसीएच के डॉक्टर थे उनका गायब हो जाना, बिल्डर के बेटे का अपहरण, उसके बाद हत्या हो जाना, इसके अलावा कहीं चोरी की घटना, कहीं मार और हत्या की घटना, इन तमाम बात को लेकर लगातार भाजपा जो विपक्ष में बैठी है वो लगातार सुशासन बाबू पर सरकार पर सवाल उठा रही है और कह रही है कि अब सुशासन की सरकार नहीं अपहरण की सरकार चल रही है। लेकिन इन तमाम बात पर राजद के वरिष्ठ विधायक bhai virendra ने पलटवार किया है। उन्होंने क्या कुछ कहा है, आप bhai virendra को सुनिए।
सवाल है कि ये परंपरा शुरू से रहा है, कोई नई परंपरा नहीं है। सब विभाग का अलग-अलग नहीं होता है, ग्लोटिंग में ही होता है और ये परंपरा सदियों से चला आ रहा है। और विपक्ष के पास कोई मुद्दे नहीं है तो कुछ ना कुछ आपके यहाँ तो बयान देंगे ही ना, क्योंकि वो अडानी अंबानी के पोषक लोग हैं, पूंजीपतियों के पोषक हैं और ये देश, ये किसानों के विरोधी हैं, बेरोजगारों के विरोधी हैं, देश के आम आवाम के विरोधी हैं, छात्रों के विरोधी हैं, इसलिए ये सवाल करेंगे नहीं। अडानी अंबानी के ये लोग हैं लोग।
कानून व्यवस्था पर चर्चा से भाग रहे हैं, मतलब विपक्ष का कहना है।
सरकार भाग रही।
कोई सरकार नहीं भागती है, रोज सरकार आ, का, काम कर रही है और रोज जवाब दे रही है। लेकिन अब मान लिया कि विपक्ष का ये रोज मीटिंग करता है कि आज चलने नहीं देना है, नहीं चलने देना है, तो संख्या बल इतना हमारे पास है कि हम तो चलाएंगे ही। विपक्ष रहे, हम चाहेंगे कि विपक्ष भी सरकार का ही अंग है, लेकिन वो अपने आप को अंग समझते ही नहीं है, इसलिए विपक्ष नहीं चाहती है कि Bihar का विकास हो। Bihar के मुद्दे को जो विधानसभा में उठाई जाती है, किसानों का हो, छात्रों का हो, बेरोजगारों का हो, सबकी मुद्दे उठे, वो भागना चाहते हैं। क्योंकि केंद्र की कई ऐसी योजनाएं हैं जो Bihar में बंद हो गए हैं पैसे के अभाव में, और सरकार, केंद्र की सरकार Bihar को मदद करना नहीं चाहती है। इस सवाल को जब हम लोग रखते हैं सदन में तो वो हो हंगामा करने लगते हैं, क्योंकि अडानी अंबानी के पक्ष में केवल बात करते हैं।
मुख्यमंत्री ने एक बार फिर विशेष राज्य के दर्जे की मांग की है कल bihar दिवस में।
और ये, ये बात तो उठती रही है और हमेशा माननीय मुख्यमंत्री जी bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले और ये मुद्दा शुरू के दिनों में तत्कालीन मुख्यमंत्री आदरणीय राबड़ी देवी जी ने और तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के सामने रखा था। ये मुद्दा आज भी तैयार है और हम लोग का मांग है कि bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए और bihar के साथ छलावा केंद्र सरकार कर रही है और bihar को अपना राज्य समझती ही नहीं है, देश का अंग नहीं समझती है।
bihar में अपराध बढ़ गया है ना?
इतना पैसा देने के बावजूद।
तो सवाल ही नहीं, अपराध कहाँ, अपराधी जो हैं वो पकड़े जा रहे हैं, एक एक दिन में बत्तीस बत्तीस अपराधी पकड़े जा रहे हैं। कानून अपना काम कर रही है और कानून के से कोई बचेगा नहीं।
अपहरण उद्योग हो गया है कह रहे।
नहीं, ये सवाल है जब हम, हम लोग सरकार में आते हैं तो ये bjp का स्लोगन है कि ये हो गया, वो हो गया, अपहरण उद्योग हो गया, तो ये हो गया। इसलिए इन लोगों का जो काम है हम देख रहे हैं, जनता भी देख रही है और जनता खुश है और इन लोगों की बातों में आने वाली जनता नहीं है। सवाल है कि माननीय मुख्यमंत्री इस पर अपना वक्तव्य देंगे और उस पर पुलिस लगी हुई है। हमको लगता है कि निश्चित रूप से जो मैंने समाचार पत्रों में देखा और या YouTube में लोग दे रहा है कि एक किलोमीटर पैदल तक चल कर गए हैं, वो, वो दिखाया गया है। सरकार उसकी जांच तरीके से कर रही है, ईमानदारी से कर रही है, उसका फलाफल तुरंत मिलने की उम्मीद है।
सीबीआई जांच होना चाहिए सर।
तो आपने सुना bhai virendra किस तरह से कह रहे हैं। bhai virendra ने साफ तौर पर कहा है कि कुछ नहीं है, bihar में सुशासन की सरकार मजबूती से चल रही है, कानून अपना काम कर रहा है, कोई भी अपराधी बच नहीं पाएगा, अपराधी जब कोई भी हो उसको बचाने का काम सरकार नहीं कर रही है, कानून अपने तरीके से काम कर रही है। भाजपा वाले बौखलाहट में इस तरह के बयान दे रहे हैं। भाजपा वाले जब सरकार से बाहर हुए हैं तो बिना मतलब के इस तरह से अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं, जबकि हम लोग लगातार मजबूती के साथ bihar में काम कर रहे हैं, सभी को एक अच्छी सरकार देने की कोशिश कर रहे हैं। तो bhai virendra के बारे में आप क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की दूसरी खबर देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।